हेलो स्टूडेंट हूँ जो हमारे एग्ज़ाम में बार बार रिपीट किए जाते हैं और जो आप लोगों को बार बार बहुत परेशान करते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए हम उन दस क्वेश्चन की सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को पूरा का पूरा देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप नहीं करिएगा। दूसरी एक और बात, आप अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना ताकि वो लोग भी इस ऐसे क्वेश्चन और इस वीडियो का लुत्फ़ उठा सकें। तो चलिए, अच्छा पहली बात एक और यहाँ आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है कि केमिस्ट्री है क्या, what is chemistry, chemistry क्या है। तो आप सभी लोगों को पता है chemistry is the study of chemical. Chemical की स्टडी को ही हम केमिस्ट्री बोलते हैं। It means chemical और केमिकल की जो प्रॉपर्टी होती है उसकी प्रॉपर्टी के बारे में जो हम स्टडी कर रहे हैं दैट इज़ कॉल्ड केमिस्ट्री. तो चलिए हम शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चनों की। तो क्वेश्चन नंबर आपको वन स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए निम्न में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो आप लोग मुझे बताओ। ऑप्शन ए आपके सामने क्लोरीन, बी है ऑक्सीजन, सी है हाइड्रोजन और डी है नियॉन। तो इसका करेक्ट और सही जवाब रहेगा क्लोरीन। मैं आपको एक और बात बता दूं कि वाटर की प्यूरिफिकेशन में एक क्लोरिफिकेशन प्रोसेस होती है जिसमें क्लोरीन गैस को फ्लो किया जाता है। इसके अलावा एक और बात आपको मैं बता दूं, एक क्लोरीन का कंपाउंड है जिसे हम बोलते हैं ब्लीचिंग पाउडर, जिसे हम क्या बोलते हैं, ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण, जिसका प्रयोग किया जाता है पानी को शुद्ध करने में, मतलब पानी के बैक्टीरिया को मारने के लिए। तो chlorine is the correct answer. Next question की तरफ चलते हैं, question number two. Question number two में पूछा जाता है हमसे कि कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है। ब्लैक लंग रोग कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को हो जाता है? तो आपको पता है कि कुछ वर्कर कुछ ऐसे स्पेशल फैक्ट्रियों में काम करते हैं जहाँ पर उन्हें कुछ लंग से रिलेटेड रोग हो जाता है, डिजीज़ हो जाता है। यहाँ एक सिंपल सा एक ट्रिक है कि बात करें ब्लैक लंग, तो ब्लैक का मतलब काला, यानी काले रंग से रिलेटेड कौन सा ऐसा उद्योग है? तो ऑप्शन ए में देखिए विद्युत लेपन, बिल्कुल नहीं। ऑप्शन बी में देखें कार्बनिक, ये भी नहीं। ऑप्शन सी में पेंट भी लायक, ये भी नहीं। तो ऑप्शन डी है हमारा कोयला। कोयले का मतलब होता है काला। अब मैं आपको बता दूं, कोयले में काम करने वाले, खदान में काम करने वाले जो लोग होते हैं वो जब इनहेल सांस लेते हैं तो सांस में वहाँ पता है आपको चारों तरफ कोयले के छोटे छोटे पार्टिकल एयर में मिक्स होते हैं और उन छोटे छोटे पार्टिकल को जब इनहेल करके वो अपने लंग्स के अंदर ले जाते हैं तो उनके लंग्स में धीरे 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 वो क्या होते हैं, जम जाते हैं, जिसके कारण पूरे लंग्स के कलर को वो ब्लैक कलर में कन्वर्ट कर देते हैं। इसलिए हमने इसका नाम रखा है ब्लैक लंग रोग डिजीज। दूसरी एक और बात मैं बता दूँ कि फैक्ट अलग-अलग और फैक्ट्रियों में काम करने वाले कुछ रोग होते हैं, जिनमें सबसे पहला और सबसे ज़्यादा बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि बताओ कांच की फैक्ट्रियों में काम करने वाले वर्करों में लंग से रिलेटेड कौन सा डिफेक्ट होता है। तो उसको मैं बता दूं, उसका नाम है सिलिकोसिस। क्या नाम है? सिलिकोसिस। और इस ब्लैक लंग से डिफेक्ट की बात मैं बात करूं, इसको बोलते हैं न्यूमोकोसिस। इसको क्या बोलते हैं? न्यूमोकोसिस। तो याद रखना, ब्लैक लंग रोग का एक और दूसरा नाम है न्यूमोकोसिस, जो कोयले के खदान में काम करने वाले लोगों में हो जाता है। और सिलिकोसिस कहाँ? कांच की फैक्ट्रियों में काम करने वाले लोगों के लंग्स में हो जाता है। अब चलते हैं अगले और तीसरे प्रश्न की तरफ। तो तीसरा प्रश्न बिल्कुल साफ और इजी हमसे पूछता है कि बताओ बच्चों, निम्नलिखित में से ऑक्सीजन में मिश्रित व निष्क्रिय गैस कौन सी है जो अवरोधित श्वसन से पीड़ित रोगियों को दी जाती है। मतलब जो लोग अस्थमा के पेशेंट होते हैं, किसके? जो लोग अस्थमा के पेशेंट होते हैं वो इन्हेलर का यूज़ करते हैं। उस इन्हेलर के अंदर ऑक्सीजन और प्लस में ऑक्सीजन के साथ हीलियम गैस को मिक्स किया जाता है। कहोगे सर हीलियम ही क्यों मिक्स करते हैं? तो आपको मैं बता दूँ कि यहाँ पर हीलियम, क्रिप्टॉन, रेडॉन, आर्गन ये सारी की सारी जो है वो नोबल गैस है, यानी निष्क्रिय गैस है। हीलियम का यूज़ क्यों करते हैं? क्योंकि हीलियम सबसे हल्की नोबल गैस है। अब याद रखना, सबसे <clears throat> भारी नोबल गैस कौन सी है? तो वो रेडॉन है। और सबसे हल्की नोबल गैस कौन सी? हीलियम। तो जो हल्की गैस है वही तो आ जानी आसानी से इनहेल करके जाएगी हमारी लंग्स में, इसलिए हम ऑक्सीजन के साथ हीलियम गैस का यूज़ करते हैं। तो चलते हैं अब हम नेक्स्ट अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार में हमसे पूछा जाता है या हमसे पूछा जा रहा है प्रश्न नंबर चार में कि अम्ल वर्षा वनस्पति को नष्ट कर देती है क्योंकि उसमें क्या होता है। ऑप्शन ए नाइट्रिक अम्ल होता है, ऑप्शन बी ओजोनी होती है, ऑप्शन सी कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, ऑप्शन डी सल्फ्यूरिक। तो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी रॉन्ग है। नाम ही इसका है अम्लीय वर्षा, तो जरूर उसके अंदर अम्ल होता होगा। तो अम्ल ऑप्शन ए नाइट्रिक और ऑप्शन बी सल्फ्यूरिक। इसका करेक्ट आंसर ए और डी दोनों हैं। बट यदि आपको मैं बता दूँ तो वनस्पति को नुकसान पहुँचाने वाली एसिड रेन में जो एसिड होता है उसको हम बोलते हैं sulphuric acid H two S O four. इसके अलावा नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री जो फार्मूला है ये भी हमारी एसिड रेन के अंदर होती है। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी सल्फ्यूरिक अम्ल। नेक्स्ट और अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पाँच, धूम कोहरा मौजूद आंख में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य। मतलब सर्दियों के दिनों में जो धुंध पड़ती है उस धुंध में जब हम जाते हैं तो हमारे आंखों में जलन का इफेक्ट क्रिएट होता है, मतलब जलन होती है। तो वो जलन होने का कारण क्या है? तो उसका कारण क्या हवा में नाइट्रिक ऑक्साइड का होना है? तो बोलना सर बिल्कुल नहीं। क्या हवा में सल्फर डाइऑक्साइड का होना है? बिल्कुल नहीं। क्या हवा में प्रॉक्सी एसिटिल नाइट्रेट? बिल्कुल सही। प्रॉक्सी एसिटिल नाइट्रेट एक ऐसा केमिकल है जो एयर में मिक्स होने के बाद हमारे आंखों में जलन पैदा करता है। तो option C is correct answer. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven में पूछा जाता है कृत्रिम वर्षा या मेघ बीजन के लिए प्राय प्रयोग किया जाने वाला रासायनिक द्रव है। तो कृत्रिम वर्षा आर्टिफिशियल रेन करने के लिए किसका यूज़ करते हैं? तो आर्टिफिशियल रेन करने में सबसे पहले और सबसे मुख्य यूज़ होता है सिल्वर आयोडाइड, जिसको हम ए जी आई से रिप्रेजेंट करेंगे। किसका? सिल्वर आयोडाइड। हालांकि इसके अलावा सोडियम क्लोराइड का भी यूज़ किया जाता है और ड्राई आइस सूखी बर्फ, जिसे हम बोलते हैं solid C O two, solid C O two या शुष्क बर्फ का भी यूज़ करते हैं। वैसे यदि ये पूछता कि केवल कृत्रिम वर्षा में कौन सी आ, सिल्वर के कौन से मटेरियल का यूज़ करते हैं तो बोलना सिल्वर आयोडाइड, बट यहाँ के अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा। सिल्वर आयोडाइड का भी यूज़ करते हैं, सोडियम क्लोराइड का भी यूज़ करते हैं और ड्राई आइस सूखी बर्फ़ का भी यूज़ करते हैं। तो हमारे सारे ऑप्शन करेक्ट हैं, option D is correct answer. Next question number है हमारे पास एट। क्वेश्चन नंबर एट में पूछा जाता है हरे फलों को पकाने के लिए कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त की जाने वाली gas. Option A acetylene, sorry ethylene, option B acetylene, option C ethane, option D methane. तो इसका correct answer option A ethylene, जिसका फार्मूला होता है सी टू एच फोर। इसका एक और नाम हम कह सकते हैं कि ये एल्कीन ग्रुप का है और कार्बन इसके अंदर दो है तो इसका नाम हो जाएगा इथीन। क्या नाम हो जाएगा? इथीन। उस इथीन का एक रासायनिक, एक इंडस्ट्रियलाइजेशन पे इसका नाम रखा गया है एथिलीन, जिसका यूज़ किया जाता है कच्चे केले या कच्चे आम या कच्चे फलों को पकाने के रूप में। और एसिटिलीन को जब हम ऑक्सीजन के साथ मिक्स कर देते हैं O2 के साथ, तो ये बन जाता है ऑक्सी एसिटिलीन, जिसका यूज़ करते हैं हम गैस वेल्डिंग के रूप में। किसमें? गैस वेल्डिंग के रूप में। ठीक है, गैस के वेल्डिंग के रूप में हम इसका प्रयोग करते हैं। तो एथिलीन का हम कृत्रिम रूप से फलों को पकाने में और ऑक्सी एसिटिलीन का यूज़ करते हैं गैस वेल्डिंग में। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन ए करेक्ट रहने वाला है।
नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ, और क्वेश्चन नंबर नाइन में सबसे इजी और साधारण सा एक क्वेश्चन पूछा गया है कि बताओ एस्प्रिन का साधारण नाम क्या है। एस्प्रिन का साधारण नाम सैलिसिलिक एसिड नहीं, सेलिट सेलिटिक एसिड नहीं, ये है मेथिल सैलिसिलेट, ये भी नहीं है। तो ये एसिटिल सैलिसिलेट एसिड, ये एसिटिल सैलिसिलेट एसिड का नाम है एस्पिरिन। जैसे इसके कुछ ये पेन किलर भी होते हैं, जैसे डिस्प्रिन। आप लोगों को पता है डिस्प्रिन का यूज़ किया जाता था सर दर्द को मिटाने के लिए, लेकिन इसे बैन कर दिया गया है इंडिया के अंदर, ठीक है, क्योंकि ये हमारे बॉडी के अंदर बैड इफेक्ट डालता है। तो बेसिकली वो एक प्रकार का एस्प्रिन होता था जिसका नाम क्या, डिस्प्रिन था। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जैव सेल कौन सा है? ऑप्शन ए संगमरमर कोयला, ऑप्शन सी ग्रेनाइट और ऑप्शन डी स्लेट। तो आपको पता है जीव का मतलब जीवित सेल, यानी काफ़ी लंबे समय पौधे के ज़मीन के अंदर दब जाने के कारण से जो कोयले का रूप उसने धारण कर लिया वो एक प्रकार का कैसा, तो वो एक प्रकार का जीवित जीवित या जैव सेल है। तो कोयला कहाँ है ऑप्शन में? तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट और आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ यदि चलें, ये क्वेश्चन नंबर टेन और क्वेश्चन नंबर टेन ये दो हो गया, हालांकि ये सीक्वेंस हमारा गलत हो गया है, कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर टेन लास्ट का हमारा क्वेश्चन है आज का कि वायुमंडल में निम्नलिखित में से गैस पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। कौन सी पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है, कौन सी चीज़? तो उसका मैं सही जवाब दे दूं, उसका सही जवाब होगा ओजोन। तो ओजोन एक ऐसी गैस है, ओजोन एक ऐसी परत है जो पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। तो ओजोन हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। तो हम आज के आपके लिए ये दस क्वेश्चन लेकर के आए जो हमारे एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। और यदि हम एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट देखें तो ये दस क्वेश्चन थे। तो इसी के साथ धन्यवाद, बाय बाय। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्दी मिलते हैं।